शाउमी 14 सीरीज को 25 फरवरी को मोबाइल वर्ल्ड कॉंग्रेस MWC 2024 से पहले वैश्विक स्तर पर पेश किया गया था लाइनप में तीन मॉडल शामिल हैं, बेस शाउमी 14, शाउमी 14 प्रो और शाउमी 14 अल्टर बेस और प्रो मॉडल का अक्टूबर 2023 में चीन में अनावरन किया गया था, जबकि अल्टर मॉडल को वैश्विक प्रदर्शन से कुछ दिन पहले लॉंच किया गया था कम्पनी ने पहले पुष्टी की है कि शाउमी 14 हैंसेट 7 मार्च को भारत में लॉंच होगा अब एक आधिकारिक टीजर शाउमी 14 सीरीज के लॉंच का संकेट देता है एक्स पूर्व में ट्विटर पर एक पोस्ट में शाउमी इंडिया ने एक टीजर साजह किया जिसमें दावा किया गया है कि शाउमी 14 सीरीज 7 मार्च को भारत में लॉंच होने वाली है पोस्ट में ये सपश्ट नहीं किया गया है कि भारत में लॉंच में कौन से मॉडल शामिल होंगे पंत्ती बनाएं शाउमी 14 अल्टर मॉडल में से एक होने की उमीद है विशेश रूप से पिछला शाउमी 13 अल्टर मॉडल भारत में लॉंच नहीं किया गया था इसलिए हम ये भी अनुमान लगा सकते हैं कि प्रो मॉडल शाओमी 14 के साथ भारत में आ सकता है शाओमी 14 हैंसेट के भारतिय वेरियंट में चीनी समकक्षों के समान स्पेसिफिकेशन साज़ा होने की उम्मीद है इसलिए शाओमी 14 अल्टर 6.73 इंच LTPO AMO LED माइक्रो कर्ड डिस्पले स्नैप ड्रेगन 8 जेन 3 सोग 50 मेगापिक्सल क्वाड रियर कैमरा यूनिट 32 मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा सेंसर 5300 के साथ देश में आ सकता है 90WY Fast Charging और IP68 रेटिंग के समर्थन के साथ माह बैटरी शाओमी 14 अल्टर को चीन में काले, नीली और सफेद रंगों में लॉंच किया गया इसकी शुरुवात 12 गीगाबाइट जोड 256 गीगाबाइट विकल्प के लिए 6499 चीनी यूआन लगभग 24,800 रुपे से हुई जबकि 16 गीगाबाइट जोड 512 गीगाबाइट और 16 गीगाबाइट जोड 1 टेरबाइट कॉन्फिगरेशन की कीमत क्रमशक 6,9999 चीनी यूआन लगभग 8,600 रुपे और 7,799 चीनी यूआन लगभग 89,800 रुपे थी इसे टाइटिनियम स्पेशल एडिशन में भी पेश किया गया था जिसे 16 गीगाबाइट जोड 1 टेरबाइट के लिए 8,799 चीनी यूआन लगभग 11,300 रुपे में सूची बद किया गया था